हमारे पूरे बॉड़ी में, हम लोगوں का हाथ एक ऐसा पार्ट होता है, जो कि सबसे ज़ाधा विजिबल होता है, यानि कि जब हम लोग टी-सर पहनते हैं, तो सामने वाले का सबसे पहले हमारे हाथों पे ही नज़र जाता है, और इसलिए जिन लोगों का हाथ पतला होता है उसका पूरा body का look ही बेकार लगता है और इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको 8 ऐसे exercise के बारे में बताने वाला हूँ जिसे अगर आप एक महिने तक भी कर लेते हो आपका हाथ एक अच्छा खासा look में आ जाएगा वीडियो को पूरा आखिर तक देखेगा और एक एक exercise को ध्यान से समझेगा exercise number one देखे इस exercise को करने के लिए आपको किसे डंडे को या फिर किसे rod को अपने हाथों में पकड़ लेना है और फिर उस डंडे को नीचे की और प्रेसर देते हुए उसके अगले सीरे को उपर की और उठाना है और कुछ इस तरीके से आपको इस exercise को perform करना है देखे ये exercise आपके फुराम के muscles को बहुत तेजी से ग्रो करती है और जिन लोगों का फुराम मोटा होता है उसका पूरा हाथ आटोमेटिक ही मोटा लगने लगता है इस exercise को करने के लिए आपको सबसे पहले push-up के posture में आना है और इसके बाद आपको कुछ इस तरीके का posture perform करना है ध्यान रे कि इस exercise को करते वक्त आपको सिर्फ अपने फुराम पे pressure देते हुए अपने elbow को सिर्फ नीचे सटाना है ये exercise भी आपके हाथ को काफी जाद तेजे से मजबूत बनाती है तो इस exercise को भी आपको तीन सेट 12 repetition के लगाने है exercise no.3 देखे इस exercise को करने के लिए आपको सबसे पहले जमीन पर बैठ जाना है और फिर अपने हाथों को कुछ इस तरीके से पीछे करके रखना है और फिर इसके बाद उंगलियों से जमीन पर प्रेसर देते हुए अपने body को up and down करना है यह exercise आपके फुराम को तो strong बनाती है और साथ ही साथ आपके उंगलियों को भी strong बनाती है इस exercise को भी आपको तीन सेट 12 repetition के लिए लगाने है exercise no.4 finger push up देखे जिस तरीके से हम लोग push up लगाते हैं तो अपने पूरे हथेली को जमीन पर रखते हैं लेकिन आपको इस push up को लगाते वक्त आपको अपने हथेली को जमीन पर नहीं रखना है बलकि आपको अपने उंगलियों को जमीन पर रखती हुए कुछ इस तरीके का push up लगाना है तो इस exercise को आपको तीन सेट 10 repetition के लगाने है exercise no.5 wrist curl देखे इस exercise को करने के लिए आपको एक बारवल की जरुवत पड़ेगी अगर आपके पास बारवल नहीं है तो आप किसी rod या फिर डंडे को भी परियोग कर सकते हो आपको डंडे को या फिर rod को अपने हाथों में पहले पकड़ना है और फिर अपने फुरारम को किसी bench के ऊपर रखना है और इसके बाद कुछ इस तरीके का posture perform करना है देखे ये exercise भी आपके फुराम को काफी जादा तेजी से ग्रो करती है तो इस exercise को तो जरूर करें तो इस exercise को आपको 3 set 15 repetition के लगाने है exercise no.6 wrist curl behind back देखे इस exercise को भी करने के लिए आपको किसी बारवल या फिर रोड को लेना है और अपने हाथों को पीछे करते हुए कुछ इस तरीके से आपको रोड को पकड़ना है और इसके बाद अपने उंगलियों को खोलते हुए रोड को नीचे लेकर जाना है और फिर उसे मोड़ते हुए रोड को उपर लेकर आना है इस exercise को भी आपको तीन सेट पंदरा रेपिशन के लगाने है exercise no.7 wrist ruler देखे इस exercise को करने के लिए आपको क्या करना है कि एक डंडा लेना है और उस डंडे के बीचों बीच आपको एक धागा बान देना है और फिर उस धागे में आपको किसी भी भारी समान या फिर किसी भी चीज को लटका देना है और फिर अपने हाथों को सीधा करते हुए उस धागे को धीरे-धीरे करके लपेटना है और धीरे धीरे करके नीचे लेकर जाना है देखे गिये exercise आपके फुरार्म को ग्रो करने के साथ साथ आपके grip को भी मजबूत बनाती है और आपका grip जितना ज़्यादा strong होगा आप उतना ही heavy weight आसानी से उठा पाओगे इस exercise को आपको तीन सेट चार repetition के लगाने है देखे जिस तरीके से आप लोग पुलब लगाते हो सेम उसी तरीके से इस exercise को करना है लेकिन इसमें आपको टॉबल का यूज करना है आपको किसी भी एक टॉबल या पिर किसी भी एक कपड़े को लेना है और फिर आपको रॉड में उसे उपर से फशाते हुई अपने हाथों से पकड़ लेना है और फिर अपने बॉड़ी को अपलिप्ट करना है पुलब लगाना है तो इस exercise को आपको तीन सेट आठ रेपेटिसन के लगाने हैं ये आठ तरके exercise थे जिसे आप करके अपने हाथों को मोटा टगड़ा बना सकते हो लेकिन अगर आप इन exercise को नहीं करना चाहते हो और आपके पास थोड़े पैसे हैं तो आप इस टूल को भी बाई कर सकते हो देखें COC hand grip एक ऐसा टूल है जिसे आप कहीं भी और कभी भी यूज़ कर सकते हो और अपने फोरार्म के अपने हाथ को मोटा टगड़ा बना सकते हो अगर आप इसे लेना चाहते हो तिसका best बायर लिंक आपो नीचे description box में मिल जाएगी आप वहाँ से बाय कर सकते हो तो हमें नीचे comment करके ये जरूर बताएं कि आप अगली वीडियो किस topic पर देखना चाहते हो और साथ ही इसी तरह के और भी वीडियो को देखने के लिए चैनल को subscribe करके बैल आइकन को दबाना बिलकुल भी ना भूलें तो बीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद